कि अपिश्ट को देखेंगे तो अब्रेटी पोश्ट में क्या है में कि फर्स्ट जो कोश्टन है कि वीच आफ फ्लाविंग इस यूजड इन ऑप्रिकल फाइबर ऑप्टिकल फाइबर जो मनों का है वह इसमें से किसके पर वह फोलू करता जैंकिस के प्रिंसिपल पर काम करत सबसे पहले कोश्टन से उसको खुद अपने से करने का कोश्टिस केजिए तो चार आपको प्रेक्शन डिफ्रेक्शन या रिफ्रेक्शन चार अप्शन मताने कौन से इसमें से सकेंड कोश्टन क्या है कि एस्ट्रोनिकल टेलिस्कोप एस लार्ज एपर्चर तुट अगर टेलिस्कोप का एपर्चर अगर ज्यादा होगा तो क्या होगा इस्पेरिकल अबरेशन घड़ जाएगा या इंक्रीज ऑफ अबरेशन जो है वह आपका भढ़ जाएगा कि इस उसका ज्यादा हो जाएगा या डिस्पर्शन जो है उसका कम हो जाएगा यह आपका दिया हुए इसमें नेक्स्ट कोश्टन में क्या है कि डिस्पर्शन ऑफ लाइट इसके कारण से होता है यह आपको बताना है इसमें वेवलेंध इंटेंसिटी टेंसिटी ओफ मेडियम य या नन अब देच इसमें से तीनों में से कोई नहीं और लास्ट कोर्शन जो था इसमें कि रेडिस एपिरेंस ऑफ राइजिंग एंड सेटिंग संग इस जीटू सुबावड साम के समय सुर्ज का रंग जो है वो लाल होता है किसके कारण से होता है रिफ्लेक्शन, स्केट्रिंग, डिफ्रेक्शन और इंटर्फेनेस उड़ाएं चार कोईशन आपके पास है खुद पहले आपको इसो कर लीज़े और फिर आपको करके आपको उसको देखते रहाते है ठीक है स्टाट करतें है आपको आपके कि और चैनल यह चैनल और यह टोल इर्फ्लेक्शन का विखा द्लिकसिंता condition कि होता है यह आपका डामन है डावां जो होता है डामन का चबंख्णा वह इसमें आ जाता है उसमें आता है मिराज आता है चार इसमें आता है तो एक टोटल इंटर रिफ्लेक्शन जो है उसका उसका बढ़ जाएगा आता है और अच्छा वग किलर बनेगा तो एक परचर बढ़ाने से उसका जो है रिफ्लेशन जो होता है वह क्या होगा बढ़ते चलाएगा फड़ कोशन क्या है डिसफ़र सन जो लाट पास कराते तो पास कर न के बाद कर लाज़ हो जाता है तो उसका होने के पीछे पूछ रहेगी कोशन क्या कह रहा है कि क्यों ऐसा हो रहा है नत तो सभी जितने भी वाइट टार रहा कर अब यहां से जो अलग यहां से फिर किया अलग लग लग यहाता है तो तो सभी color के पीछे ओपर क्या होता है, rate और नीचे क्या होता है, violet होता है, तो उसके पीछे कारण क्या होता है, कि हर एक color का wavelength जो होता है, वह change होता है, wavelength के कारण ही वह separate होता है, तो सबसे main कारण क्या होता है, कि किसके कारण से dispersion होता है, वह होता है, wavelength के कारण, intensity, density से मतलब न सबसे कम होता है जिसका सबसे कम वेवलेंथ है उस सबसे नीचा जाता है कि इस करद्थे कारण से वेवलेंथ ऑफ लाइट के आफ होता है कुछ में गया है इसकी कि यह ऑफ राज़ और जांक होता है सुर्ज के कलर जो है लाल होता है वह किसे कारण से होता है पढ़ेंगो उसमें वह क्या होता है वह जो है प्लू अफ श क्लार आप अजिवा प्रिकेशन है तो हो के अप्लिकेशन है और एक इसकार इंटरेम् रिफ्लेक्षा प्लाइट तो आपने कि चारों में से कितना अपस्ट सही होता है और इसमें लाने कोशन में प्रेश्ट कीजिए इसको देखें कोशन और इसमें कि ग्लास लेप का रिफ्रेक्टिव इंडेक्स दिया हुए और उसका जो थीकनेस दिया हुए ग्लास लेप का वह थीकनेस कितना दे दिया है उसका इसके नीचे एक पेपर रख दिया गया तो कह रहा है कि पेपर जो फुरास दिखाए पड़ेगा तो करें वाटी दिखाए पड़ेगा वह कितना सिफ्ट करेगा तो इसका एक फर्मला होता है नसजो होता हैक क्या फर्मला होता है प्रते गो को टे कव कि ऑपर कुछ दिखाएपड़ेगा लेटर के गला सलेपके नीशे पेपर देते हैं और ऊपर से देखते हैं तो लेटर कुछ का वह राइजिन दिया था कुछ उपर को दिखाए पड़ा कितना सिफ्ट करेंगा फॉर्मलाई है तो टी के हम लों का यहां थिकनेस हो जाता है थिकनेस कितना दिया हुआ है थिकनेस से 6 सेंटीमीटर तो 6 हो गया 1-1 इंडेक्स किता दिया हुआ है ग्लासलेप का 1.5 दिया हुआ है तो 1.5 हो जाएगा 1.5 हो जाएगा तो 6 1-10 D21 15 हो जाएगा कितना जाएगा 6 15-10-10 बाइफ 15 आ जाएगा तो 6 5 बैफ 15 5 3 जा 15 3 तो जाएगा ठीक तो कितना वह शिफ्ट करेंगा तो शिफ्ट जा जुआ रहा रहा है वह जाएगा तू सेंटिमीटर वह जो क्या करेगा वह सिफ उपर दिखाए पड़ेगा नेक्स वसन क्या हम लोगा नेक्स हम लोगा कमिनेशन ओफ लेंस का कोश्चन है कि टू लेंस का पावर दिया हुआ है एक 3D प्लस में और एक हम क्या है मैनस 1D दिया हुआ और दोनों को क लोगा तो पुछा कि जो कोंटेक्ट करने के बाद सब तो फोकल लें धृत या और उसना नेचर क्या होगा प्लस होता है तो इसमें क्या आज आएक हम लोगा पावर क्या बन जाता है पावर प्लस पीटी घुट प्लस पीटी यूंट अब लेकर पूज रहें क्या होता है फोकल रॉबर क्या होता है वन पी होता है 1 by 2 किटा by 0.5 में आगए आप्सें मेरे पास किस में दिया वाए सेंटी मीटर में दिया हुआ है सब्सक्राइब कॉन्वेक्स क्या होता है कि अगर यह ओप्सन क्या होता है माइनस आता है तो कॉन्वेक्स हो जाता है लेकिन अगर यहां क्या प्लस में आ रहा है इसलिए किसे जाएंगे मिलोग कॉन्वेक्स आएगा और क्या होंगा शुर्ट के वह विंटारा रहा है कि यहें ट्री नियुक्त यह विद है इंटेंट इनि ग्लास एफ रिफ्रेक्टिव इंडेक्स कितना है तो कर रहा है कि wavelength of the ray within the glass, light जो बहर से आ रहा है, glass mean कर रहा है, तो उसके light का wavelength और जब ग्लास में जब जाएगा, तो डिक्रीज करेगा, तो उसका wavelength क्या हो ग्लास का, वो निकालना है इसमें, तो अब यहां पर क्या होगा इसका, formula क्या पर इसको ड्राइड कर लिजए, देखें हैं, space में आगे, तो इसका formula क्या होता है, तो formula जो इसका हमनों का है, कि glass में उसका wavelength क्या होगा, तो wavelength in glass जो हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, लेमडा, और किसमें इसका है, वो कहां का refractive index है, यह हो जाएगा, formula होता हमनों का wavelength in glass, जो लाइट इंटर कर रहा है, तो formula हम बताया हैं कि एक चीज़ जो चेंज नहीं करता हो, frequency चेंज नहीं करता है, वेलों को चेंज करेंगा है, refractive index हमनों का दिया हुआ है, कितना है, 1.5 और wavelength जो है, 20 nanometer है, क्या जाएगा हमनों का, 720 by 1.5 हो जाएगा, तो कि option में भी किसमें दिया है, नेनो मेटर में दिया है, तो चेंज दने को जो जाएगा, इसी को solve कर दिये, तो कितना हो जाएग हमनों का, 10 हो जाएगा, 720 x 10 by 15 हो जाएगा, अब क्या सब, 5 से कटेगा, 5, 2,010, 5, 3,050, 3,060, 3,060, 3,4,020, 4,080 nanometer, हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, कि जब light जो है, वह किसे glass में in कर रहा है, तो उसका wavelength decrease करता है, एपल करना हो जाएगा, और कितना हो जाएगा, उसको refractive index से divide करते हैं, तो 480 nanometer हो जाएगा, इस option क्या हो जाएगा, 480 nanometer हो जाएगा, और last question क्या बोलना हमनों का, कि two mirror are kept at 60 degree, two mirror, दोनो mirror जो है, वह कितना रखा गया, 60 degree angle, एक mirror माली इस तरह से, एक mirror इस तरह से रखा हो जाएगा, और दोनो mirror के एंगल कितना हमनों का, 60 degree में रखा गया, और दोनो mirror के बीच में body रखा गया, तो यह body यहां रखा गया, body है, एक एंगल कितना देदी है, एंगल कितना हमनों का, sorry, कितना है, 60 degree angles रखा गया, तो पूछ रहा है कि जो number of image बनेगा, ओ कितना बनेगा, तो number of, यह mirror आपका हो गया, यह mirror हो गया, तो number of image बनेगा होता है, 360 by theta minus 1 होता है, number of image form two plane mirror, और कुछ angle के साथ रखा गया है, तो formula होता है, 360 by theta minus 1, चितना हमनों क्या होगा, दोनों के mirror के बीच का angle कितना दिया होगा, तो theta दिया होगा, 60 कितना होगा, तो क्या होगा, 360 by 60 minus 1 हो जागा, कट जाएगा, कितना होगा, 6 minus 1, equal to 5, number of image form होगा, वो कितना होगा, वो होगा, तो यहां मोलोगा क्या है, कि angle दिया होगा है, अगर आपके बीच का दो mirror के बीच का angle दिया होगा है, number of image form करने बोलेगा, तो इस तरह से हम लोग इसको जो निखाल सकते, wavelength होगा ही, बहुत मने हमें सब question पुछा दा है कि wavelength अगर in कर रहा है तो wavelength कितना हो जाएगा, और यह तो normal shift का question होगा, combination of lenses, तो topic जो हम लोग कहते है, यह हम लोग का ray optics, कुछ numericals था, कुछ और जो objective question, अलवर्य थाइब को question होगा है, एक शुटम जेके हम लो, यह, थैंक्यू..